वेल्सों गाइज, I hope you are doing well, I am वीर, वेल्कम टो इस्टरलव फैमिली, तो कैसे हो दोस्त मैं आसा करता हूँ, श्यांदा तरीके से आप लोग अपनी लाइफ को एंज्योई कर रहे हो, अपनी सेयत, फैमिली और प्राय के दान काफी अच्छे से रख रहे हो, आज का लेक्चर हमारी कंट्री में जो सिफाई हैं, उन्होंने किस तरीके से टाइम टो टाइम अपनी कंट्री का जो परचम है, वो लहराने की कोशिस की है, बात की जारी है, नेशनल सोलेडारिटी डे के बारे में, ये जो डे है, हर साल 20 अक्टूबर को सेलिबेट किया जाता है, बेसिकली 20 अक्टूबर, जब 20 अक्टूबर 1962, यानि के जब 1912 में, चाइना के साथ में हमारी वोर स्टार्ट वे थी, बेसिकली हमारी वोर स्टार्ट नहीं हुए थी, चाइना ने हमारे उपर अटेक किया था, और दो रिजन पर एक साथ अटेक किया, एक तो रिजन था हैं आपर आ अटेक याँ पर किया गया, ये अटेक के लिए हम लोग कंप्लेली प्रिपेर भी नहीं थे, तो इसलिए हमारी कंट्री ये जो वोर थी, ये हार भी गई, तो इसका बेसिक परपर जो था, वो साइकलोजिकल इंपैट डाना था इंडिया के उपर, ना कि उसको वैसे हराना था, ताकि इंडिया, एक तरीके से एसिया के अंदर ये मान जाए कि चाइना जो है, चाइना से नीचे है इंडिया, चाइना से उपर नहीं है, तो इसी को ध्यान में रखते हुए, आगे चलकर, ये नेसलनल सोलेडरिटी जेट डे है, 1966 में क्लेम किया गया, हमारी कंट्री म आपर ये डे स्टार्ट किया गया, 20 अक्टूबर को, तो यहाँ पर ये एक तरीके से रिमेंबर दिलाता है कि हम लोग किस तरीके से साथ में रहना है, और हमारे जो जाबा सिफाई हैं, उन्होंने किस तरीके से अपनी कंट्री के लिए, अपनी जो जान है, वो लगाई है, इसी के साथ में जो इंदरा गांदी जी है, आप लोगो बताएं, वो आफ्टर जो हमारी कंट्री के पहले प्राइमिस्टर थे, पंडी जवालाल लहरू जी, उनके बाज में दूसरी सबसे जादे लंबे समय तक जो प्राइमिस्टर की पोस्ट रखने वाली हमारी कंट्री पर रही, तो इनके द्वारा काफी सारे बड़े-बड़े काम कियागे, तो उसमें से नेशनल सोलेडरी जो डे है, वो भी एक है आपा, इसी के साथ में आप लोग याद रखना है, इंटरनेशनल हुमेन सोलेडरी जो डे है, ये 20 दिसमबर को सेलिबेट के जाता है, ये ने कोशन भी नहीं पूछा जाए, कोई बात नहीं, पर आप लोगो अपने देश के बारे में कम से कम ये चीजे पता होनी चाहिए, ठीक है, कि कोई भी चीज आप लोगो मिल रही है, तो उसके पीछे किसीने किसी का बलिदान है, तो इसको हलके में नहीं लेना है, कि हाँ ये हैं, तो एक तरीके से उनका आप लोगो एंजोय करना है, ठीक है, और उनकी रेस्पेक्ट करते हुए, आप लोगे सामने हैं, जो न्यूजे काफी इंपोरेंट है, तो थोड़ा सा एक डिफरेंट तरीके का हमारी कंट्री में कुछ चीजों को स्टार्ट के जा रहा है, तो ओर्गिनेशन के दौरा मिलकर CSIR और IHBT, तो यह दोनों मिलकर यहां पर काम कर रहे हैं, ठीक है, तो CSIR और IHBT जो हैं, आपर इसका कल्टिवेशन देखने को मिलेगा, इंडियन हिमालियन रीजन के अंदर में, जो कि हम लोग हैं आपर समझना पड़ेगा, तो अगर इसके of science and technology के अंदर में हाँ पर ही आती है, एक तरीका autonomous institution है, जो कि society registration act 1860 के अंदर में हाँ पर register है, इसको established किया गया था 26 September 1942 में, और जो president है, इसके प्राइमिस्टर होते है, ex official chairman, ठीक है, ex official chairman का मतलब होते है कि, जैसे कि प्राइमिस्टर की post उनको मिलती है, यह post जो है, वो इस तुरंत पहुंच जाते हैं, इसके लिए ना तो कोई election होते है, नहीं इसके लिए अलग से कोई, उनका selection करने की जो रहते है, जैसे ही वो post मिली, यह उनको मिल जाती है, vice president जो है, ministry of science and technology के जो minister है, वो इसके ex official vice president होते है, इसी के साथ में, headquarter in New Delhi में, director general को नहीं आप लोग को बताना है, basic क्या काम होते है, research and development के field में काम करना होते है, CSIR का, जैसे कि ocean science के बारें बात करें, life science के बारें बात करें, metallurgy, chemical mining, food patrolling, इसी के साथ में, leather environments, यह सारी चीज़े जो आप लोग को यहाँ पर देखने को मिलती है, तो यह सारी condition आप लोग यहाँ पर इनके समझ सकत हैं, next अगर इसके बारें बात करें हैं, हाँपर IHBT के बारे में, तो यह Indian Institute of Himalayan, Bio Resource Technology, तो यह आप लोग को देखने को मिलेगा हैं, हाँपर हिमाचल परदेश के अंदर, तो इनकी द्वारा मिलकर, जो लाहुल वैली, हिमाचल परदेश के अंदर में, जो cultivation करने की बात के जा रही हैं, हाँपर हिंग, तो इसके बारे में आप लोग यहाँपर इसकी बोल सकते हैं, तो इसके बारे में आप लोग आइडिया रखेगा, यह अच्छी चीज़ है, और फ्यूचर में काफी ज़धा फाइदा भी पहुँचाएगी, ओके, यह जो न्यूज हैं, हमारी केंट्री में काफी महत्वपूर्ण एक प्रोग्राम स्टार्ट किया गया था, ताकि हमारी केंट्री में जो खासकर गाउं तक चीजों को पहुचाया जा सकें, तो इसको ध्यान में रखते हैं, हमारी केंट्री में जो खेलो इंडिया गेम हैं, उसके बारे में जो बात करे हमारी country के sport minister, तो 9 state and region territory को, यहाँ पर select किया गया sport ministry के द्वारा, अप्गेर्ड किया जाए, KELO India State Center of Excellence यानि के KISE, तो KELO India State Center of Excellence के बारे में आपर बात की जा रही है, तो इसको देखते हैं कैसे चीजों को आगे लेकर चलना है, तो जो इस state हैं आपर आंदर परदेश, चतिसगर, चंडिगर, गोवा, हरियाना, हिमाचल परदेश, पॉंडिचेरी, तिरपुरा और जम्म और कस्मीर, यह आप लोग हैं आपर राजय देखने को मिलेंगे, center जो select कर रहे हैं आपर इसके बेस पर performance, quality, infrastructure, management, sport, culture, यह सारी चीज़े आप लोग हैं आपर देखने को मिलती हैं, इसी के साथ में, यहाँ पर अगर बात करें, एक gap जो basically भरने की कोशिस की जा रही है, manager, coach, sport, scientist और जो technical support रहे हैं, उनको भी school game के नाम से हम लोगो ने इसको start किया था, ताकि जो school में बच्चे हैं, उनको हम लोग अच्छे level पर लेकर आ सकें, तो दो category में इनको divide किया गया, एक तो 17 की category में, under 17 और under 21, तो दो category में हाँ पर इनको डाला गया, तो every year, 1000 के करीब जो kids हैं आपर उनको scholarship दी जाती है, पां पांस टाइम जो भी इवेंट होए, ये 2020 में आप लोग हैं आपर देखने को मिला है, अगर इनके addition की बात करें, जो पहला addition था 2018 में, ये डहली में हुआ था, तो जो डहली में addition हुआ था, उसमें top किया था हरियाना के द्वारा, दूसरे नंबर पर महरास्टा था, और तीस जनवरी में 10 से लेके 22 जनवरी तक आसाम गौहाटी के अंदर देखने को मिला, महरास्टा पहले नंबर पर हरियाना, दूसरे नंबर पर और तीसे नंबर पर यहां पर देखने को मिला, अब जो next होने वाला है, 2021 का जो गेम होने वाला है, ये कहां पर होने वाला है, ये होन information काफी important बात आप लोग यहाँ पर बोल सकते हैं एक नई wheat याणि के गेहु के variety M.A.C.S. 6478 जो किसाने उनकी help करने के लिए जो महरास्टा के अंदर यहाँ पर यह अभी start की गई है यह जो develop की गई है आपर scientist from यह है अगरकर research institute ठीक है अगरकर research institute जो है यह हमारी country में पूरे महरास्टा के अंदर यहाँ पर देखने को मिलते हैं जो कि department of science and technology ministry of science के अंदर में आप science and technology के अंदर में आप लोग को देखने को मिलेगा जिसके द्वारा यह यहाँ पर start किया गया है newly developed जो यहाँ पर जो coven जो wheat और जो bread है जिसको ash chivum के नाम से भी आप लोग जानते हैं यह 100 days में mature हो जाएगी और सबसे interesting बात यहाँ पर यह जो भी हाँ पर उन्हें रस्टिंग आप लोग कई बार देखने को मिलते हैं जो पत्तियां वो खराब हो चीजे आगे बढ़ती हैं तो उससे कई सारी ओर टेंसन यहाँ पर निकल कर आती हैं कि किसानों की जो income double करने की बात की जारी है 2022 तक तो वो income कैसे हम लोग double परकाएंगे तो उसको भी हाँ पर focus दे कर चलना है तो किसानों के लिए अगर कोई ऐसी variety अगर scientist खोजकर निगाल कर लेकर आते हैं तो यह काफी motivation का source आप लोग बोल सकते हैं जिससे किसान भी एक तरीके से एक स्थाई direction में अच्छी लागत यहाँ पर एक तरीके से गर लगा रहे हैं खेतों में तो अच्छी पैदावार कर पा रहे हैं उनको भी एक तरीका profit हो रहे है तो यह अच्छी बात है तो यहाँ पर बोल जा रहे है कि double लगबग यहाँ पर जो उन तो agriculture जो मिनिश्टी है हमारी country में उसके द्वारा launch क्या गया है आयू सुमान सहकार एक तरीके unique scheme आप लोगो देखने को मिलेगी जो कि support provide कराती है cooperative type में scheme है आपर ये जो कि healthcare infrastructure development करने की बात करी है हमारी country में ये जो scheme है आपर ये formulate की गए national cooperative development cooperation के द्वारा जो कि एक apex ये एक उचा चोटी का एक autonomous institution है हमारी country में जो कि एक तरीके से autonomous development financing institution है हमारी country में जो इस particular field में काम कर रहा है अंडर ministry of farmer agriculture and farmer welfare के अंडर में आप लोगो देखने को मिलेगा तो यहाँ पर basic purpose क्या है एक तरीके आपर support provide कराना है ताकि healthcare infrastructure हमारी country में proper way में develop किया जा सके ठीक है इसी के साथ में loan जो है आपर ये provide करा जा रहा है लगबग 10,000 crore का आने वाले time में ताकि इसको और अच्छे level पर ले जाया जा सके इसको जो pass किया गया था 1963 में खासकर promotion development of cooperatives इसको start किया गया था हमारी country में parliament act के थुरू यहनके एक तरीके से statutory status इसको मिला हुआ है जिसके base पर चीज़े जो है एक तरीक से proper way में आगे बढ़ पाती है अगर हमारी country में parliament में कोई act pass किया था इसको statute बोलते हैं आप लोग statutory status मिल जाता है ठीक है आप लोग देखते है न executive body है statutory body है या फिर सम्मेधानिक यानिक के constitutional body है तो executive body वो होती है जैसे कि नीतियायोग planning commission executive body है ठीक है कोई low pass नहीं किया गया इनके लिए parliament में statutory body वो होती है जिनके लिए low pass करके इसको बना जाते है national green terminal के बारे में आप लोग बात कर सकते है ठीक है सम्मेधानिक body जैसे पंचायती राज सिस्टम हमारी country में हो गया तो parliament अगर चीजे देखने को मिलेगा parliament में pass करकर constitution status दिया गया सम्मेधान में उनके बारे mention है तो वो सम्मेधानिक body हो जाती है तो इसमें कोई confusion माइंड में नहीं होना चाहिए next जो हैं हाँ पर news जैसे मैंने अभी आप लोगों से बात करा पंचायती राज सिस्टम के बारे में तो 73rd and 74th constitution amendment हमारी country में किया गया ground level पर पंचायती राज सिस्टम लाने के लिए और municipality बनाने के लिए तो सेंटर के द्वार आमेंट के जारा है जम्मू एंड कासमीर पंचायती राज एक्ट 1989 जिसके तहत यहाँ पर district development council बनाई जा रही है यानिके हमारी country में अभी जो जम्मू एंड कासमीर वाला जो union territory है वहाँ पर जम्मू एंड कासमीर जो पंचायती राज एक्ट है उसको चेंज किया जारा है जो 1989 का है उसको चेंज करकर district development council बनाई जा रही है और important बात यह है कि यहाँ पर इनको directly elect किया जाएगा यानिके appointed voting नहीं होगी directly elect होगी यानिके voter direct vote यहाँ पर डालेंगे ताकि जम्मू एंड कासमीर में जो governance है उसको ground level तक पहुचाय जा सके इसी के साथ में हाँ पर जो ministry of form of affairs के द्वारा amendment किया गया जो 1989 का पंचायती राज जो act है आका उसमें amendment करकर अब यहाँ पर एक तो होगे हाँ पर क्या यह है district development council और एक होगे तरीके से reservation उनको दिया जाएगा जिस तरीके से normal reservation दिया जाता है किसी भी राज्या के अंदर तो उसमें कोई change नहीं होगा तो बाकी का जो change किया गया है वो यहाँ पर किया गया है इसके अंदर district development council तो district level पर development करने के लिए council यहाँ पर सामने निकल कर आएगी ठीक है तो यह है इसका basic funda जिसको आप लोग याद रख सकते हैं तो काफी important है इसके बारे में जरूर याद रखेगा important यहाँ पर news आप लोग यहाँ पर इसको बोल सकते हैं क्या क्या बात की जारी है इसको थोड़ा समझने की कोशिस करते हैं यहाँ पर जो बात की जारी है address करने के लिए जो societal challenge होगते हैं तो उसके चलते है digital innovation नीती आयोग के द्वारा announce किया गया है एक fronted technology cloud innovation center जिसको CIC आप लोग बोल सकते हैं with the help of Amazon जो web service है उसके द्वारा यानिके Amazon web service के साथ हैं मिलकर नीती आयोग हमारी country में काम करने वाले हैं जो खासकर जो challenge होते है society के उनको address करने के लिए और country में अपने ही तरीका एक program आप लोग को देखने को मिलेगा तो जो part हैं हाँ पर यह जिसको बोला जारहे हैं हाँ पर AWS यानिके Amazon web service CIC जो आप लोग है हाँ पर देखने को मिल रहे हैं तो एक तरीके से cloud innovation center तो global program यहाँ पर है इसके चलते एक opportunity है जो government agencies है, non profit organization है, educational institution है यह सारे मिलकर साथ में आएंगे और क्या-क्या challenge हैं आपर, किस त web service तो यह सारी चीज़ा आप लोगे सामने हाँ पर निकल कर आएगी, तो काफी important आप लोगे लिए हाँ पर यह हो सकता है, science and tech वाले field में भी, तो इसके बारे में आप लोग यहाँ पर idea रख सकते हैं, ठीक है, तो काफी important news है, यहाँ पर direct question बन जाता है, कौन मिलकर काम कर र तो यहाँ पर इस से related यह news है, इसमें काफी interesting जो बात की जा रही है, वो की जा रही है, कि अभी recently, जो symbol है, जैसे आप लोग देखते हैं, कही लांट हैं, देखने को मिलता है, कही हाँ, कही हाँ, कही जाडू, यह सारे symbol आप लोग यहाँ पर देखने को मिलते हैं, तो बिहा symbol, reservation, and allotment, amendment, order 2017 के इसाब से symbol दो category में divide के जाते है, reserve symbol और free symbol, ठीक है, तो reserve symbol जो होते हैं, जो पोले तीक है, दो तरीके से आपर आप लोगों से question भी बन सकता है, इस से related, तो जिन में से जो recognized party होती है, उनके लिए reserve symbol होते हैं, और बाकी के free symbol होते हैं, लगबग 200 का करीब pool है आपर जो unrecognized जो party हैं, जो member हैं, वोटते हैं, उनके लिए हाँ पर ये provide कराते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर कई सारे ऐसे नए symbol अब की बार आप लोगों को देखने को मिले हैं, जैसे की चोडिया बगएरा हो गई हैं, ठीक है, तो यहाँ पर कई सारी ऐसे symbol आप लोगों के जाड़ू किसी के लाल टेन, तो यह सारी चीज़ा आखिर क्यों थी जाती है, देखें, जब हुआरी country आजा दुई, तो उस time पर जो लोग थे, वो ज्यादा पड़े लिखें नहीं थे, तो चीज़े लिखी हुए उनकी समझ में नहीं आती थी, तो उसको symbol की form में convert कर दिय आप लोग नहीं सुनाओं को बच्चों को बढ़ायाता है, A4 Apple, B4 Ball, ठीक है, तो यही basic purpose था, ताकि वो देखकर समझ पाएं कि कौन सी political party को vote देना है, ताकि उनको गुमरा नय किया जा सके political parties के द्वारा, और एक तरीके से वो भी उसको recognize कर सके, तो यह basic फंडा था यहाँ जिसकी वे से यह symbol आप लोग को देखने को मिलते थे, ठीक है, तो election symbol जो यहाँ पर reservation and allotment, यह amendment order 2017, इसके इसाब से यहाँ पर यह चीज़ा आप लोग को देखने को मिलती है, ठीक है, यह basically 85% के करीब जो यहाँ पर electorate थे वे illiterate थे जिसकी वे से, यह visualize form में अगर चीज़े solidarity day के बारे में जाना, हिंक के बारे में हम लोगों ने समझा, एक particular organization के बारे में detail में समझा, Kelo India program के बारे में काफी detail में हम लोगों ने distance किया, इसी के साथ में गेहु की variety और वो सब चीज़े जानी, next हम लोगों ने प्रोग्राम के बारे में जाना, अपनी country में society को लेका, इसी के साथ में जम्मु कासमीर से related जो amendment है, उसके बारे में हम लोगों जानने को मिला, नीती आयो के साथ मिलकर काम कर रहे है, Amazon, ये चीज़े हम लोगों ने जानी, और next यहाँ पर जो symbol allotment है, इन सब से related हम लोगों ने चीज़े समझी, ठीक है, अब आप लोगों के सामने हींग को हमारी country में उगाने के लिए, ठीक है, cultivate करने के लिए, तो ये IHBT का है, इसका नाम बताना है, National Solidarity जोड़ी है, ये 20th of October को celebrate के जाता है, तो किस country के दोरा, चाहिना के दोरा हमारी country में दो राज्यों के ओपर अटेक किया गया एक साथ में, तो कौन-कौन से दो राज आयू श्रमान, जो आयू श्रमान सहाकार करके हैं अब ये scheme स्टार्ट किये, इसी के साथ में, जो नीती आयो गया हो गया हो, किसके साथ मिलकर काम कर रहे है, था कि हमारी country में जो technology front पर काफी सारी problem के solution निकाले जा सकी, तो ये question है जिनके answer देने, अब कल का revision कर लेते हैं, ए उसका एक initiative है ता कि जंदा तक पोचा जा सके है, उसी initiative का नाम बताना है, anti-tank guided missile के बारे हैं, तो इसके बारे में आप लोग को बताना है, successfully test fire की गई, तो ये हाँ पर इसके बारे में आप लोग क्या बताना है, किसके दवारे हाँ पर ये fire की गई, ये बताना है, ठीक है, इसी के साथ में 8th edition जो annual Indian Navy और Sri Lanka exercise का कहा पर देखने को मिल रहे है, नेश्ट यहाँ पर विजयराजिस इंदिया के बारे में जाना, किसकी ये wife थी, जो last ruler थे कहां के, ठीक है, इसी के साथ में border road organization कौन सी ministry के अंडर में आती है, पहले fund ये ministry of road transport highway से लिया करती थी, इंडिया पहले की rank क्या है, 107 country के अंदर ये बताए, गलोबल हंगर इंडेक्स के अंदर में, RKA, तो इसके बारे में आप लोग को बताना है, RKA के बारे में इसकी full form क्या है, जिसके तहित काम धेनू, दिपावली अभियान के बारे में हम लोगों ने discuss किया था, तो ये question है, इनकी answer म अभी आप लोग को बताऊंगा, अच्छे से देखिएगा answer, और आप लोग को लंबे समय तक याद रखने हैं, क्योंकि direct भी question exam में बन साता है, और इसी के साथ में किसी question में, ये statement भी बन सकती है, ठीक है, तो खासकर बिन option के answer देना सीखिला, तो लंबे समय तक चीज़े य इर्बंद initiative, ये start किया गया, anti-tank guided जो मिसाल है, ATZM, ये आप लोग को देखने को मिलती है, defense research development organization के द्वारे इसको test fire किया गया, 8th edition जो देखने को मिल रहा है, इंडियन नेवी का, इसी के साथ में, सिरलंका जो नेवी है, मिलकर काम करें, ये सिरलंका में देखने को मिल रह एरिया में, जो हम लोगों ने distance किया था, विजयरादी सिंधिया, जो यहाँ पर एक गवालियर, जो यहाँ पर जिवाराजाओ सिंधे की वाइफ थी, जिनके बारे में हम लोगों ने distance किया था, तो यहाँ पर जिवाजी राओ सिंधे, तो नाम इनका भी याद रखेगा, last गवालियर के ये रूलर थे Border Road Organization Ministry of Defence के अंडर में आती है completely पहले अपना fund ये Ministry of Road Transport and Highway से लिया करती थी 94, 107 में से आप लोग को यहाँ पर इंडिया की रैंक देखने को मिलेगी Global Hunger Index में अच्छा total कितनी category कितनी जो सब category में इसको divide किया गया है यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ आप लोग को बताना है राष्ट यह काम देनों आयोक के बारे में हम लोग ने discuss किया था दिपावली पर जो campaign चलाय जा रहा है ताकि natural चीज़े हम लोग यूज कर सकें तो यह था total आज का discussion मैं आसा करता हूँ कि आप लोग ने इसको enjoy किया है अगर यहाँ तक देख लिया तो feedback दिये बगएर मज जाईएगा lecture थोड़ा late हो गया क्योंकि आप लोग को पता है कभी-कभी थोड़ी कुछ काम पढ़ जाते है तो उसकी वेसे lecture कई बार late हो जाते है